दोस्तों पहुँच गया हूँ बिहार के मुख्य मंत्री नितीश कुमार जी के घर यह कच्चा घर है खप्रेल वाला घर जिसे आप देख रहे हैं घर के ठीक सामने में खड़ा हूँ और इधर घर के बाहर कुछ गोहरी पाथी गई है जो गोबर की है और जिसे जलाया जाएगा जिसे भोजन बनाया जाएगा नितीज कुमार जी आने वाले हैं इसलिए तयारिया भी जोर सोर से हैं और यह उनका नया वाला घर है जिसमें आते हैं तो यहीं रुखते हैं लोगों से मिलते जुलते हुएं हम दिखा रहे हैं और बतलाने जा रहे हैं आठीवी बार जिसने सपत लिया है मुख्यमंत्री की और छे बार जो सांसद रहा हो राजी सभा और लोग सभा उसके घर हम हैं कुछ लोग बाचित कुछ लोग काम कर रहे हैं उनसे हम बात करते हैं माता जी की पुनितिति है तो उसमें आएँगे याहां एक सिसम सूख गया था तो इसको काटा जा रहा है और सिसम की डालिया घर के उपर चली गई थी तो इससे सुरक्षा की मामले में भी दिक्कत हो सकती है और कभी कोई चूख हो सकती है इसलिए पुराने सीषम को काटा गया है यह काचने वाले को लोग है बन विभाग होगा है नहीं अपना झीजी आ अच्छा नहीं परजो पूल फान था आप चलिए बता रहा है क्या ना में भी आपका तो बता रहे हैं कि अबन भी बाट्टों कटवाएगा यह हमारा ब्रतिकत है मुखमंत्री जी का है इसलिए हम लोग इसको कटवा रहा है और सापसफाई हम लोग करवा रहा है ऐसा जानकर के मुझे आच्चर हो रहा है कि ऐसा है कि लगों से भी बार्ट्री और अब तो उड़ाने में खट स फोड़ा गाना भी है ड़ाना है तो पेड़ गाना वी है जैसे ङपरसे हीbaar हर एलकme Renald laughing देख नहीं थे यह लोग कामधाम कर रहे हैं जिसमें नितीश कुमार जी आते हैं और यही पैत्रिक निवास है वो अभी निवास है जो अभी बी कच्छा हुआ है कच्छा पड़ा हुआ है दो भाई यह लोग है सतीश कुमार नाम है एक बाई का बड़े बाई है और इंजिनियर नितीश कु हैं इनसे जादे उम्र के लोग हैं तो अभी भी मुन्ना भहिया करके बुलाते हैं तो यह अरा दोस्तों यह उनका घर है सामने एक टालाब है और मैंने जाना है कि नितीश कुमार जी के पिता जी फ्रिडेम फाइटर थे राष्ट्र यांदोलन में उन्होंने बढ़चर करके हिचा लिया था जेल भी गए थे और अब हम चलते हैं जहां नितीश कुमार जी की पत्नी जो अब नहीं रही उनकी मुर्ती लगी है उनके माता जी की मुर्ती लगी है और यह एक सच में अगर सरकारी भी भाग को करना होता है तो इसको ठीक ठाक करता लेकिन अब नितीश या तो दबाओ डर हो सरकारी भी भाग नहीं कर पा रहा है और जैसा कि मैंने देखा हमने पढ़ा था चाड़क को आप यहां मत समझेगा कि मैं चमचागीरी कर रहा हूं या मेरे जहन में नहीं है लेकिन मैंने जो देखा वही किया इधर आ गया था नालंदा तो फिर इसे भी देखा चाड़क्य धिवरी जलाकर के काम कर रहे थे और बाद में कोई आया मिलने यह देखिए 15 साल बेमिसाल बिहार में सरबाधिक अवदी मुख्यमंत्री रहने का गवरव कल्यार विगहा के लाल आपने कर दिया कमाल आप हो विकास पुरुस आप ही हो नितीश कुमा आपकी सरकार आपसे सरोकार यह है नितीश कुमार जी का घर और 15 साल के आप तो अधिक हो गया ना कितना हो गया 15 साल जब हुआ था वहां के बच्चा लोग बोर्ड को जर्जर रस्तिती में था बच्चा लोग लगा दिया था उसको लिख के इसको कार्ज करम किया था था थ यह एक चीज बताइए लेकिन वह सब जो प्रेड़ लगे हैं उसमें जालियां है जालियों को उटा देना चाहिए तो उसको बन बीवाग से हम कहें आप लोग कहेंगे हम लोग करके उसको जालियां जैसे प्यड़ मोटे मोटे हो गए हैं तो आना पड़ेगा नुआ है इत इसमें जाते हैं पूजा पाठ करते हैं यह देखिए सड़क है अब जब पूजा पाठ करते हैं गाओं के मुन्ना ही है और प्रदेश के नितीज कुमार है देखिए जुगार इधर जुगार वाली गाड़िया चलती हैं बिहार में सिमेंट लाद करके ले जा रहे हैं अब हम चलते हैं उनके पिता जी के पास और उनके बारे में जानते हैं अमारों स्वतन्ता से नानी कभीराज राम लखन सिंग स्वर्गीय कभीराज राम लखन सिंग पूत्र स्वर्गीय किश्वरी सिंग सुपत्र स्वर्गीय सीता राम सिंग को सादर नमन 29 11 2007 पर्वेश्वरी देभी धर्म पत्नी सतीज कुमार सुपुत्र नितीज कुमार सुपुत्र धरंजे कुमार सुपुत्र बृतुंजे कुमार सुपुत्र निसांत निसांत इनके लड़के हैं 29 11 2007 इमा का स्थापना हुआ आईए अब हम उदर देखते हैं इनके व्यक्तित और कृतितु के बारे में अमर स्वत्मता से नानी स्वर्गीय कभी राज राम लखन सिंग 1929 में साइमन कमिशन काभी रोट करते वे जेल गए 1932 में नमक सत्यागरा आंदोलन में हिसा लिये एवंग जेल गए 1932 में राज की आयुर्वेद महाविद्याले पट्ना से आयुर्वेद चिकित्सा में असना तक 1934 में बक्तियारपूर बक्तियारपूर यानि यह जाओ जो और है बगल में आयुर्वेद्य चिकित्सा के रूप में आजीवन कारेज़त उनई सब्यालिस में अंग्रेजों भारत छोड़ों आंदोलन के तहद गीरफ्तार यानि तीन बार तीन जना अंदोलनों में जो राष्ट्री आंदोलन के प्रमुक आंदोलन थे प्रति वाग किया इनोंने आए यह माता जी स्वर्गिये परमैस्वरी देवी पुने धि लेटिटी एक जनवरी इतना बड़ा आयोजन है सच में और माता जी का आई आई उनसे भी बात कर लेते हैं नमस्ते क्या नाम है आपका क्या नाम है सवराज सवराज कितना प्यारा नाम है आपका बहुत अच्छा तो क्या कर रहे हैं आप साहब आने वाले हैं तो सरकारी भी वाक्ष आप हैं कि प्राइबेट हैं क्या यह थे प्राइबेट हैं कि लगे रहे हैं कि आपका कर रहे हैं और कोई नहीं है बोल्ला हैं प्रचण यह कहें नहीं मिला तो मतलब दो और मश्दूरों को कह गया था लकिन नहीं मिले कि अधिशा मील जाता है ना कि अधिशा कुछ राख रहे हैं कि अधिशा कुछ नहीं अच्छा चलिए कुल भी लाकर के ठीक है यह सरकारी विभाग से कामियन नहीं हो रहा है प्राइबेट मतलब संसाधनों से मजदूरों की तो ग्राम प्रदान यहां लगवा करके उतना करवा देते मंड़ेगा मंड़ेगा और इससे तरकारी नहीं होता यह अगर यह सच है तो यह बड़ी बात है नितीस बाभू सुसासन बाभू की जय हो और मैं इसलिए आपको यही से नमस्कार करता हम यदि यह सच है तो यह बड़ी बात है सच नहीं सच है ठीक है ठीक है आपको और मैने देखा भी तो कोई यह है मंझू देभी जी और वासान जिरनान यथा विहाया लिखा हुआ है और यह स्वर्गीय मंझू देभी जन्तिति प और दोस्तों याया था देखा औरacement वसा ही 살 दिखाया तो तो दोस्तों मैं हूं ब्रजबूशन दूबे यूटूब चैनल ब्रजबूशन मारकंडेल से बिनम्रता के साथ साधर नमस्कार